अतः इन्हें फैगोट्रॉफ्स या भक्षपोशी भी कहते हैं। किसी भी इको तंत्र में उत्पादकों के अतिरिक्त ये जीव उपभोक्ता कहलाते हैं। ये निम्नलिखित प्रकार से होते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता वनस्पति का सेवन करने वाले होते हैं, शाकाहारी जंतु कहलाते हैं, ecosystem के प्राथमिक उपभोक्ता कहलाते हैं, जैसे मृग, शशक, चूहा व कीट आदि स्थलीय आवास के और क्रस्टेशियन मोलस्कस जलीय आवास के प्राथमिक उपभोक्ता कहलाते हैं। सेकेंडरी उपभोक्ता को देखिए, ये प्राथमिक मांसभक्षी प्राणी प्राइमरी कार्निवोरस होते हैं, जो प्राथमिक उपभोक्ता या शाकाहारी प्राणियों दोनों पर भक्षण करते हैं, जैसे कि सांप, ठीक है, लोमड़ी, बिल्ली, शेर आदि। ठीक है, आगे देखिए, तृतीय उपभोक्ता, ये क्या करते हैं, द्वितीयक मांस भक्षी प्राणी होते हैं, जो द्वितीयक उपभोक्ता या प्राइमरी मांस प्राणी प्राइमरी जंतुओं को खाते हैं, जैसे कि गिद्ध, उल्लू, सांप आदि। तो देखिए कुछ इस तरीके से है कि सोलर एनर्जी को ग्रीन प्लांट ने लिया, हर्बीवोरस प्लांट से, हर्बीवोरस प्लांट से कार्निवोरस प्लांट में गई, कार्निवोरस प्लांट से लार्ज एनिमल से, फिर डिकम्पोजर से और फिर एनवायरमेंट पे। तो इस तरीके से पूरा ecosystem क्या होता है, चलता रहता है। अगर हम आगे की बात करें तो देखिए डिकम्पोजर क्या होते हैं, ecosystem के सूक्ष्म जीव होते हैं, जैसे मृतोपजीवी कवक, मोल्ड, बैक्टीरिया जो मृत व क्षय होते हैं और सड़े गले कार्बनिक अकार्बनिक पदार्थों से अपने मतलब अपना जीवन बिताते हैं उसके ऊपर। यह पुनः उत्पादकों के द्वारा उपभोग में लिए जाते हैं और अपघटों के माइक्रो कंज्यूमर्स या सेप्रोट्रॉपिक्स कहलाते हैं। एबायोटिक कंपोनेंट क्या होते हैं? पर्यावरण के अजैवीय घटक दो प्रकार के होते हैं, जलवीय और मृदीय। क्लाइमेटिक फैक्टर में ताप, प्रकाश, पवन, आर्द्रता, वर्षा तथा जल पारितंत्र के जलवीय कारक होते हैं और मृदा कारक या एडिफेटिक जो फैक्टर होते हैं उसमें मृदा, आधा स्तर, स्थलाकृति, पृष्ठभूमि, खनिज पदार्थ, पीएच आदि होते हैं। सो, आज की पाठशाला में इतना ही। आज का ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। मेरे प्यारे बच्चों, अगर आज की पाठशाला आपको समझ में आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। अगर बायोलॉजी पाठशाला आपको समझ में आ रही है तो इससे ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक शेयर कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे अपनी बायोलॉजी की एग्जाम की तैयारी यहाँ से कर सकें। और 30 जनवरी से UPBoard10th class और 12th क्लास के लिए unsolved set paper series start हो रही है, तो इससे सभी बच्चे ज्वाइन करें। और साथ ही साथ <clears throat> बायोलॉजी पाठशाला के लेटेस्ट अपडेट को प्राप्त करने के लिए बायोलॉजी पाठशाला का वो बेल आइकन घंटे का बटन दबाए रखिए ताकि आने वाली लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंच सके। So thanks to all my student to watch my pathshala. Thanks again.